श्री रमण महर्षि के उद्धरण आत्मा को छूते हैं, मन को बदलते हैं और आंतरिक शांति पैदा करते हैं। भगवान श्री रमण महर्षि एक प्रसिद्ध गुरु और आध्यात्मिक शिक्षक भी थे। श्री महर्षि के उद्धरण मन, ध्यान, बोध, स्वयं और अन्य विषयों पर इस प्रकार हैं। खुशी ही आपका वास्तविक स्वभाव है। देखें कि विषय कौन है और यह पूछताछ आपको विषय से परे शुद्ध चेतना की ओर ले जाती है। जो कुछ ना होना लिखा है वह नहीं होगा। जितना हो सके प्रयास करो। जो कुछ होना तय है वह होगा। उसे रोकने के लिए आप जो कुछ भी कर सकते हैं वह करें। यह निश्चित है, इसलिए सबसे अच्छा रास्ता चुप रहना है। खुद को समझे बिना दुनिया को समझने की कोशिश करने का कोई फ़ायदा नहीं। एक उच्च शक्ति आपका नेतृत्व कर रही है, उसी के द्वारा नेतृत्व किया जाए। यह जानता है कि क्या करना है और कैसे करना है। कर्म स्वयं कोई बंधन नहीं बनाते, बंधन केवल मिथ्या विश्वास है, मैं करता हूँ। अंतिम सत्य बहुत सरल है, यह किसी की प्राकृतिक मूल स्थिति में होने से ज़्यादा कुछ नहीं। चेतना वास्तव में हमेशा हमारे साथ है। हर कोई जानता है मैं हूँ। कोई भी अपने अस्तित्व से इनकार नहीं कर सकता। भगवान श्री रमण महर्षि के मन के ऊपर इस प्रकार का उद्धरण है। मन चेतना है जिसकी सीमाएँ हैं। हम मूलतः असीमित एवं परिपूर्ण हैं। बाद में हम सीमाएँ बना लेते हैं और मन बन जाते हैं। जब कोई मन को एक विचार पर टिका देता है तो मन शांत होने लगता है और स्थिर हो जाता है। ऊर्जा संरक्षित रहती है। मन केवल विचारों का एक समूह है। विचारों की जड़ मैं विचार में है। जो कोई भी सच्चे मैं की जाँच करता है, वह आनंद की शांति का आनंद लेता है। जब हम मन को अंदर की ओर मोड़ते हैं तो भगवान आंतरिक चेतना के रूप में प्रकट होते हैं। जब मन को पकड़ने के लिए कुछ भी नहीं रह जाता तो वह शांत हो जाता है। मैं कौन हूँ का प्रश्न मन को अंतर्मुखी और शांत कर देता है। यदि आपको स्वयं का एहसास है तो नियंत्रण करने के लिए कोई मन नहीं है। मन मिट जाता है, आत्म चमक उठता है। आत्म साक्षात्कारी व्यक्ति में मन सक्रिय या निष्क्रिय हो सकता है, उसके लिए आत्मा बनी रहती है।
मन को अंदर की ओर मोड़ो और अपने आप को शरीर के रूप में सोचना बंद करो। इससे तुम्हें पता चलेगा कि मैं सदैव प्रसन्न रहता हूँ। इस अवस्था में ना तो दुख का अनुभव होता है और ना ही सुख का। यदि मन सो जाए तो उसे जगाओ, फिर अगर वह भटकने लगे तो उसे शांत करा दें। यदि आप उस स्थिति में पहुँच जाते हैं जहाँ ना तो नींद है और ना ही मन की कोई हलचल है, तो उसी प्राकृतिक वास्तविक स्थिति में स्थिर रहें। हरि ओम तत्सत।